हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Neelam Garg और मेरे किचन में आप सभी का बढ़िया मिठाई की रेसिपी शेयर करूँगी जिस
आज इस राखी पर आपके साथ मज़ेदार सी एक नई रेसिपी शेयर करूँगी। आप इसको एक कप पानी से बिना दूध, बिना घी, बिना कंडेंस मिल्क, बिना चाशनी के झंझट के घर पर आप इसे टेस्टी सी मिठाई को आसानी से बना सकते हैं। तो इस राखी आप मार्केट से न लाते हुए इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और यकीन मानिए ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसको बनाने के लिए छः से सात मैं इसमें काजू यूज़ करूँगी, छः से सात इसमें बादाम ऐड करेंगे और एक चम्मच हम इसमें मगज़ ऐड करेंगे और चार चम्मच मैंने पिसी हुई चीनी इसमें यूज़ की है। चीनी को हम इसमें पीस कर यूज़ करेंगे। सबसे पहले एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें हम ड्राई फ्रूट को डाल देंगे। तो इसमें काजू भी डाल देंगे और बादाम इसमें यूज़ करेंगे, मगज़ भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम पीस लेंगे। इसको आपको पाउडर नहीं बनाना है, इसमें छोटे छोटे चंक्स रहे, इसी तरीके से इसको पीसना है। तो मिक्सी को हम रुक रुक कर चलाएंगे जिससे ये बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनेगा। तो ड्राई फ्रूट को हमने पीस लिया है और इसके हमें इस तरीके से चंक्स रखने हैं इसमें। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं मिठाई में। तो मैंने इसका बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाया है। एक पैन ले लेंगे और उसमें एक कप से थोड़ा सा कम मैंने इसमें पानी ऐड किया है। किसी भी कप या कटोरी से आप इसको नाप कर इसमें यूज़ कीजिएगा। पानी में पिसे हुए ड्राई फ्रूट को डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। चार चम्मच इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो पानी में चीनी और ड्राई फ्रूट को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। और पानी में हल्का सा बॉईल आ चुका है, आप देख सकते हैं। फ्लेवर के लिए दो इलायची को मैंने पीस कर इसमें ऐड किया है, इसको भी मिक्स कर लेंगे। पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे और फ्लेम को इस टाइम बिल्कुल लो रखेंगे। जब आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड करें तो एक हाथ से इसको चलाते रहें जिससे इसमें कोई भी लम्स नहीं बनेगा। तो मिल्क पाउडर को हमने पानी में डाल दिया है, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और देख सकते हैं कितना स्मूथ ये बनकर तैयार हुआ है। तो इसको लगातार चलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं इसमें कोई भी गुठली नहीं है। अगर आप धीरे धीरे करके मिल्क पाउडर इसमें ऐड करते हैं और एक हाथ से इसको चलाते रहेंगे तो इसमें कोई भी लम्स नहीं बनेगा। बिल्कुल परफेक्ट ये बनकर तैयार हुआ है। तो मीडियम हाई फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए हम पका लेंगे। देख सकते हैं ये धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा पतला आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इसको हम पकाते रहेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। और ये बिल्कुल इस टाइम आपको लग रहा होगा कि रबड़ी जैसा, इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये ड्राई फ्रूट का बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिक्सचर तैयार हुआ है। तो इसको हम धीरे धीरे करके पका लेंगे और आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे काफ़ी हद तक थिक होने लगा है। तो इसको कुछ देर के लिए और पका लेंगे, जब तक ये पैन को अच्छे से ना छोड़ दे तब तक आपको इसको पकाना है।
तो देख सकते हैं ये पैन को, पैन से अलग होने लगा है और ये काफ़ी हद तक ठीक हो गया है और ठंडा होने के बाद भी ये काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। तो इसको आपको ओवर कुक नहीं करना है तो इसको एक किसी भी प्लेट या थाली में आप निकाल लें। तो मैंने इस तरीके से एक इस प्लास्टिक शीट पर इसको निकाला है तो ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो इसको हल्का सा हाथों से मसलते हुए ना इसको सॉफ्ट कर लेंगे, एकदम चिकना कर लेंगे। तो देख सकते हैं बिल्कुल डो की फॉर्म में ये तैयार हुआ है तो इसको मैंने इस तरीके से ना शीट पर फैला लिया है। आप चाहें तो इसको सिंपल चकोर पीस में काट सकते हैं, आप इसकी कतली की तरह भी इसको बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर हार्ट शेप में इसको बना रही हूँ तो थोड़ी सी फैंसी मिठाइयाँ ही फेस्टिवल पर अच्छी लगती हैं। तो इस तरीके से मैंने इसको हार्ट शेप में तैयार किया। अगर आपके पास किसी भी तरीका का मोल्ट है ना कोई तो आप उससे कटर से इसको काट सकते हैं, या फिर आप इसके छोटे छोटे पेड़े भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेंगे। तो मैंने इसको सिंपल हार्ट शेप में कट कर लिया है। इसको आप बर्फ़ी भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती हैं। तो सारे हार्ट शेप को पहले हम इसको निकाल लेंगे। देख सकते हैं लग रहे हैं ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। तो सभी को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। छोटा सा मैंने यहाँ पर एक सिंपल गोल कटर भी लिया है, आप किसी भी बोतल के ढक्कन से भी आप इसको बना सकते हैं। तो ये ऐसे भी आप सिंपल इसको बनाएंगे ना और ड्राई ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश करेंगे तो ये वैसे भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो इसको ना सेट होने के लिए हम दस मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। आप इसको फ्रीज़ में भी रख सकते हैं। तो मैंने इसको दस मिनट के लिए फ्रीज़र में रख के अच्छे से सेट कर लिया है। बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुके हैं। आप चाहें तो इसको इस तरीके से किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश करके इसको सर्व कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से चॉकलेट से इसको गार्निश कर सकते हैं, जिससे देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा और अट्रैक्टिव लगेगा। तो इस तरीके से भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो थोड़ी सी चॉकलेट को मैंने इस तरीके से इसको लिक्विड कर लिया है और इसको हम इसमें कोट कर लेंगे। तो सिंपल मैंने इसको चॉकलेट से कोटिंग करके इसको फ्रीज़ में रखकर ठंडा कर लिया है और इसके ऊपर थोड़े से बादाम कटे हुए इससे गार्निश कर देंगे, जिससे ये और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी और खाने में यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्ट टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो आप भी इस फेस्टिवल इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक कप पानी से ये इतनी ज़्यादा टेस्टी और फैंसी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो I hope आज की ये एक नई रेसिपी आप सभी को पसंद आएगी। अगर आपको ये नई रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें और मेरी रेसिपी से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.